नमस्कार, मैं Aakash Jadhav. आ, कल मंथली स्ट्रैटेजी सेशन में मैंने अलग अलग बातें कही थी, उसमें से काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो थी आपके काम की थी, बट इंग्लिश ट्रांसलेशन उसका मैं लिख नहीं पाया था। तो जो जो उसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो वाला डिस्कशन मैं एक शॉर्ट वीडियो के द्वारा आप, आपके आपको पहुंचाना चाहता हूँ। उसमें आ, सबसे इंपॉर्टेंट कि जितनी भी एग्जाम्स की डिफरेंट एग्जाम्स की डेट अपकमिंग डेट्स है और वो एक्सपेक्टेड है, उसमें चेंजेस भी हो सकते हैं, वो अलग अलग डेट्स मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि पीएफआरडीए की एग्ज़ाम है, आ, वो पॉसिबिलिटी है कि सेवनटीन अक्टूबर को हो जाए। आरसीएफ की राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर के एग्ज़ाम 24 अक्टूबर को हो जाए। एलआईसी एओ के चांसेस है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर की रिक्रूटमेंट थी वो वाली थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को एक्सपेक्टेड है। IBPS पीओ की एग्ज़ाम जैसे मैंने कल बताया कि वो थोड़ा सा डिले होके शायद 4 दिसंबर या ऑनवर्ड्स आगे हो सकती है। Fourth of December exam date pre. State Bank of India की एग्ज़ाम अभी आने वाले वीक में उसका नोटिफिकेशन पब्लिश होके शायद वो एग्ज़ाम 20 21 नवंबर के आसपास पब्लिश या एग्ज़ाम हो सकती है। Reserve Bank of India Services Board की एक आर्किटेक्चर की एग्ज़ाम है, शायद वो अभी एडवर्टीजमेंट आने वाले एक दो दिन दिनों में आएगी, but not for RBI assistant, it is for RBI की आर्किटेक्चर की एग्ज़ाम, वो 21 नवंबर को। SscCgl का टीयर वन की एग्ज़ाम हो चुकी है और टीयर वन का रिजल्ट दिसंबर मिड दिसंबर में आएगा और उसकी एग्ज़ाम जो है जनवरी में, जनवरी एंड 28, 29, 30 तारीख तक कुछ tier paper one, paper two, paper three, paper four सभी पेपर्स जनवरी के अंत तक अपेक्षित है। नेक्स्ट एग्ज़ाम के बारे में बाकी भी अपडेट जो है वो, वो मैं हिंदी का एक चैनल जो है वो बनाने का सोच रहा हूँ, बट तब तक ये वाली इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट थी, ये वाली इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी, ये वाला पार्ट मैंने कर दिया। बट साथ में जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्हें IDBI बैंक के असिस्टेंट मैनेजर का इंटरव्यू का कॉल आया, उन सभी बच्चों के लिए अक्रॉस इंडिया हमने IDBI बैंक का एक बैच लॉन्च किया है फॉर इंटरव्यू। बैच कंडक्ट करेंगे अभिषेक गायके सर, जो इसके पहले IBPS पीओ में ऑल इंडिया रैंक 1, SscCgl में ऑल इंडिया रैंक 49 और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एग्जाम में ऑल इंडिया रैंक 6 रह चुके हैं। उनके साथ में निखिल सर जो पूरा इंटरव्यू का पार्ट देखते हैं, तो दोनों मिलके ये वाला पार्ट कंडक्ट करेंगे असिस्टेंट मैनेजर IDBI का। <clears throat> बैच जो है वो iPratham App पे होगी। जो स्टूडेंट्स औरंगाबाद में है उनका फिजिकल इंटरव्यू और जो बाहर के है ओवर जूम कॉल। इसके पहले भी सारस्वत बैंक और बाकी बैंकों के एग्जाम्स और इंटरव्यू इंटरव्यूज जो है हमने ऑनलाइन कंडक्ट कराया है। आ, उसका पूरा जो पार्ट है, अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है इस नंबर पे। अभिषेक सर का भी नंबर है eight two seven five three two three two three four और निखिल सर का number nine one six triple eight zero four seven five. तो इन नंबर पे कॉल करके आप IDBI बैंक का IDBI बैंक की इंफॉर्मेशन ले सकते हो।
वही बैच जो है आपको काम में आएगी आने वाले अपकमिंग आरआरबी पीओ के लिए, IBPS PO के लिए और बाकी सभी एग्जाम्स के लिए। वहाँ पे सबसे पहले कुछ इंटरव्यूज़ के सेशन होंगे। इंटरव्यूज़ के सेशन के बाद में एचआर एंड टेक्निकल के क्वेश्चंस जो काफ़ी स्टूडेंट के अनकॉमन अलग अलग होते हैं, तो वो डिस्कशन के बाद में एटलीस्ट कम से कम दो मॉक्स हम स्टूडेंट के वहाँ पे कंडक्ट करवाएंगे। Thank you.